प्रिय छात्रगण, नमस्ते। हमारा देश मॉरिशस एक छोटा सा टापू है। यह अपने प्राकृतिक सौंदर्य के लिए विश्व में प्रसिद्ध है। इसके सुंदर समुद्र तटों के कारण पर्यटक यहाँ आना पसंद करते हैं। आज के पाठ में हम मॉरिशस से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों की चर्चा करेंगे। आइए पाठ को ध्यान से सुनते हैं। मॉरिशस टापू हिंद महासागर के दक्षिण पश्चिम में स्थित है। इसे हिंद महासागर का तारा भी कहा जाता है। मॉरिशस का क्षेत्रफल लगभग एक हजार आठ सौ पैंसठ वर्ग किलोमीटर है। देश की समुद्री तटरेखा की लंबाई लगभग 177 किलोमीटर है। टापू की लंबाई पैंसठ किलोमीटर है। चौड़ाई 45 किलोमीटर है। मॉरिशस की राजधानी पोर्ट लुई है। यह देश के उत्तर पश्चिमी समुद्र तट पर स्थित है। टापू के चारों ओर प्रवाल भित्ति है जो समुद्र तटों को सुरक्षित रखती है। देश में तीन पर्वतमालाएँ हैं। पोर्ट लुई मोका, ग्रां और ब्लैक रिवर सावान। समुद्र तटों पर ताड़ और नारियल के पेड़ सुंदर लगते हैं। देश में दो सुप्त ज्वालामुखी हैं, त्रोसेया और त्रोकानाका।
ये सब मॉरिशस के प्राकृतिक सौंदर्य में चार चाँद लगाते हैं। आंकड़ों के अनुसार 2019 में मॉरिशस की जनसंख्या लगभग 12.7 लाख थी। यहाँ के नागरिक एक दूसरे की भावनाओं और त्योहारों का सम्मान करते हैं। अनेकता में एकता हमारे देश की विशेषता है। इसी विशेषता के कारण हमारे छोटे से टापू की चर्चा अनेक देशों में होती है। मुझे अपने देश पर गर्व है। मॉरिशस के बारे में कुछ विशेष बातें सुनी। आइए अब पाठ में आए कुछ कठिन शब्दों के अर्थ समझने का प्रयास करते हैं। क्षेत्रफल, किसी वस्तु या स्थान की लंबाई चौड़ाई का गुना। उदाहरण, लंबाई गुना चौड़ाई बराबर क्षेत्रफल। 16 इंच गुना 10 इंच बराबर 160 इंच क्षेत्रफल। स्थित एक स्थान पर ठहरा या टिका हुआ। प्रवाल भित्ति समुद्र के भीतर पाई जाने वाली चट्टानों से बनी दीवार। सुप्त सोया हुआ। आंकड़ा तथ्यों की गणना। जनसंख्या किसी नगर या देश में बसने वालों की गिनती अथवा आबादी। आइए अब इन कठिन शब्दों का प्रयोग वाक्यों में सुनते हैं। क्षेत्रफल, मेरी कक्षा का क्षेत्रफल 20 वर्ग मीटर है। स्थित ताजमहल आगरा में स्थित है। प्रवाल भित्ति प्रवाल भित्ति की सुरक्षा के लिए सरकार नए कदम उठा रही है। सुप्त इटली का माउंट विसुवियस एक प्रसिद्ध सुप्त ज्वालामुखी है। आंकड़ा, हमारे स्कूल का आंकड़ा यह बता रहा है कि कम बच्चे विज्ञान में रुचि दिखा रहे हैं।
जनसंख्या, विश्व की जनसंख्या बढ़ती जा रही है। आप लोगों ने पाठ में ये शब्द भी सुने। लगभग, समुद्री, चौड़ाई, तीन आदि। व्याकरण में इन्हें विशेषण कहते हैं। संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं और जिनकी विशेषता बताई जाती है, उन्हें विशेष्य संज्ञा सर्वनाम कहा जाता है। आइए इन उदाहरणों से समझने का प्रयास करते हैं। इसका क्षेत्रफल लगभग एक हजार आठ सौ पैंसठ वर्ग किलोमीटर है। विशेषण शब्द है लगभग और विशेष्य क्षेत्रफल। वाक्य है, देश की समुद्री तटरेखा की लंबाई लगभग एक सौ सतहत्तर किलोमीटर है। विशेषण है समुद्री और विशेष्य तटरेखा। टापू की लंबाई पैंसठ किलोमीटर है। विशेषण शब्द है लंबाई और विशेष्य टापू। वाक्य है, देश में तीन पर्वतमालाएँ हैं। विशेषण तीन और विशेष्य पर्वतमालाएँ। आइए अब विशेषण शब्दों के कुछ अन्य उदाहरण सुनते हैं। सफेद कुत्ता पानी पी रहा है। इसमें विशेषण शब्द है सफेद और विशेष्य कुत्ता। वाक्य इस प्रकार है, पिताजी ने पाँच किलो आलू खरीदे। विशेषण पाँच किलो और विशेष्य आलू। वाक्य, कुछ बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं। विशेषण कुछ विशेष्य बच्चे। मेरी बहन तीसरी कक्षा में है। इसमें विशेषण शब्द तीसरी और विशेष्य कक्षा।
उस जंगल में आग लगी है। विशेषण उस और विशेष्य जंगल। वाक्य, मेरे चाचा जी एक विदेशी कंपनी में काम करते थे। विशेषण शब्द विदेशी और विशेष्य कंपनी। इन वाक्यों में केवल संज्ञा शब्दों की विशेषता बताने वाले विशेषणों के प्रयोग को समझने का प्रयास करते हैं। वाक्य इस प्रकार है, आभा एक सुशील छात्रा है और सुशील विशेषण है, छात्रा विशेष्य। बालक एक चित्र बना रहा है। यहाँ पर एक विशेषण है और चित्र विशेष्य। मेट्रो में अधिक यात्री सफ़र करते हैं। अधिक विशेषण और यात्री विशेष्य। मुझे चांदनी रात पसंद है। चांदनी विशेषण और रात विशेष्य। आशा करती हूँ कि अब आप अपनी भाषा में विशेषण शब्दों का प्रयोग कर पाएँगे। अतः जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, वे विशेषण कहलाते हैं। जिनकी विशेषता बताई जाती है, उन्हें विशेष्य कहा जाता है। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद और नमस्ते।